बिहार के नेताओं का फोकस इन दिनों यात्रा पर है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार महीने भर से यात्रा पर ही हैं, विकास की बयार बहा रहे हैं। उधर 10 सितंबर से तेजस्वी भी यात्रा पर निकल रहे हैं। हर जिले में दो दो दिन बिताएंगे। ऐसे में अभी से नीतीश और तेजस्वी की यात्रा की तुलना भी होने लगी है। लेकिन पहले बात बिहार की राजनीतिक यात्रा की करते हैं। तेजस्वी यादव 10 सितंबर से यात्रा पर निकल रहे हैं। यात्रा किसकी बेहतर, नीतीश की या तेजस्वी की? देखिए और आंकिए।
राजनीतिक गलियारे में इन दिनों तेजस्वी यादव की यात्रा की चर्चा हो रही है। यात्रा कैसी होगी, यात्रा का क्या स्वरूप होगा, कैसे यह यात्रा बाकी यात्रा से अलग होगी, यात्रा के लिए क्या विशेष गाइडलाइन बनाए गए हैं, आदि आदि। तेजस्वी यादव 10 सितंबर से 8 दिनों की कार्यकर्ता आभार यात्रा पर निकल रहे हैं। कार्यकर्ता आभार यात्रा नाम से शुरू हो रहा तेजस्वी का राज्यव्यापी दौरा कई चरणों में होगा। पहले चरण में तेजस्वी समस्तीपुर, दरभंगा, मधुबनी और मुजफ्फरपुर में दो-दो दिनों तक रुककर 8 दिन में 41 विधानसभा क्षेत्रों के आरजेडी कार्यकर्ताओं और नेताओं के साथ बैठक करेंगे। नीतीश कुमार के एनडीए में लौटने के बाद बदले हालात में आरजेडी सतर्क है। सिंगापुर से लौटने के बाद लालू यादव तेजस्वी की यात्रा से पहले विधायक, विधान पार्षद और पार्टी के नेताओं की बैठक ले रहे हैं। संकेत साफ है, लालू यादव पर्दे के पीछे से कमर कसकर बेटे की यात्रा और पार्टी के अभियान पर नजर रखेंगे। तेजस्वी की जनविश्वास यात्रा में भारी भीड़ दिखी थी, लेकिन लोकसभा चुनाव में आरजेडी अकेले 4 सीट ही जीत पाई, वो भी मगध और शाहबाद में। इसलिए तेजस्वी की आभार यात्रा को बीजेपी और जेडीयू ज्यादा भाव नहीं दे रही। बीजेपी सदस्यता अभियान और एनडीए का कुनबा बढ़ाने में जुटी है, तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार यात्रा के मामले में तेजस्वी यादव से एक कदम आगे निकल चुके हैं। तेजस्वी अभी यात्रा की शुरुआत करने वाले हैं, लेकिन नीतीश कुमार बीते एक महीने से बिहार की यात्रा पर हैं। जेडीयू ने तेजस्वी की यात्रा और नीतीश कुमार की यात्रा की तुलना शुरू कर दी है।
इसी रूप में मानी जाती है कि नीतीश कुमार जी बोलते कम हैं, काम ज़्यादा करते हैं। और नीतीश कुमार जी बात नहीं, काम करके दिखाते हैं। और ये जो विपक्ष हैं, ये विपक्ष के जो लाडले हैं तेजस्वी जी, ये हमेशा झूठ का सहारा लेकर जनता के बीच में अपने पापों पर पर्दा डाल करके अफवाह फैलाने का काम करते हैं।
नीतीश कुमार एक महीने से यात्रा पर हैं, उनका फोकस विकास पर है। चुनाव में विकास पुरुष की छवि गढ़ने की होगी, बताने समझाने की होगी कि नीतीश कुमार के नेतृत्व में एनडीए बिहार का विकास कर रहा है। नीतीश कुमार ने बीते एक महीने में 15 बड़े प्रोजेक्ट को लेकर अलग-अलग जिलों का दौरा किया। 3 अगस्त को नीतीश कुमार ने नवादा के ककोलत में पर्यटकीय सुविधा का उद्घाटन किया। 3 अगस्त को ही नीतीश कुमार ने नालंदा के द्वारिका बिघा में नवनिर्मित पुल का उद्घाटन किया।
तीन अगस्त को ही नवादा में सीमेंट ग्राइंडिंग यूनिट का मुख्यमंत्री ने उद्घाटन किया। इसके बाद तेरह अगस्त को पटना के नए बन रहे समाहरणालय भवन का निरीक्षण किया। सत्रह अगस्त को राजगीर में खेल परिसर का मुख्यमंत्री ने निरीक्षण किया। 18 अगस्त को बिहटा एयरपोर्ट निर्माण का मुख्यमंत्री ने निरीक्षण किया। फिर 20 अगस्त को वैशाली में बुद्ध सम्यक दर्शन सह बुद्ध स्मृति निर्माण का निरीक्षण किया। हालाँकि आरजेडी को नीतीश कुमार की इन यात्राओं में दम नजर नहीं आता। आरजेडी की नजर में असली यात्रा तो तेजस्वी की यात्रा होती है, क्योंकि जनता तेजस्वी यादव से जुड़ती है। तेजस्वी यादव ने कम समय में जो काम किया वो लोगों के लिए नई उम्मीद बन चुके हैं।
तेजस्वी यादव जी की यात्रा बेहतर होगा, इसलिए बेहतर होगा कि तेजस्वी जी के पास एक लक्ष्य है और तेजस्वी जी में बिहार के लोग उम्मीद भी देखता है। क्योंकि तेजस्वी यादव ने 2020 में कहा था कि हम 10 लाख सरकारी नौकरी देंगे और 10 लाख रोजगार सृजन करेंगे, यानी कि 20 लाख देंगे। कुछ ही दिनों की सरकार बनी इंडिया गठबंधन के, तो हम लोग लगभग 5 लाख नौकरी दिए, चाहे शिक्षक की नौकरी हो या बिहार पुलिस का भर्ती हो, भले ही पेपर लीक हो गया हो तो नीतीश कुमार का मामला है, गृह विभाग का पेपर कैसे लीक हुआ। और नीतीश कुमार के 9 बार के मुख्यमंत्री और लगभग 20 साल का कार्यकाल पूरा करने के बाद अपार्टमेंट बन रहे हैं रेरा के तहत, 90% ऐसा अपार्टमेंट है जिसके पास सड़क नहीं है।
तेजस्वी यादव और आरजेडी के लिए जाति जनगणना और आरक्षण अहम एजेंडा होगा। यात्रा में तेजस्वी जाति जनगणना और आरक्षण के मुद्दे को उठाएँगे। जाति जनगणना और आरक्षण के मसले पर एनडीए के छिपे एजेंडे को आरजेडी जनता के बीच बेनकाब करेगी। आरजेडी को भले ही नीतीश कुमार की अघोषित यात्रा में दम नजर नहीं आता हो, लेकिन नीतीश कुमार की यात्रा अनवरत जारी है। 22 अगस्त को नीतीश कुमार ने मुजफ्फरपुर हाजीपुर फोर लेन बाईपास निर्माण का निरीक्षण किया। 24 अगस्त को पूर्णिया सैन हवाई अड्डा निर्माण का निरीक्षण किया। 26 अगस्त को आईजीआईएमएस आई हॉस्पिटल निर्माण का निरीक्षण किया। 27 अगस्त को पटना सिटी के गुरु गोविंद मॉडल हॉस्पिटल निर्माण का निरीक्षण किया। 29 अगस्त को मुख्यमंत्री ने राजगीर खेल अकादमी का उद्घाटन किया। 2 सितंबर को मुख्यमंत्री ने रोहतास पेयजल आपूर्ति योजना का निरीक्षण किया। 4 सितंबर को नीतीश कुमार ने पटना एयरपोर्ट निर्माण का निरीक्षण किया। 5 सितंबर को भोजपुर में राजकीय चिकित्सा हॉस्पिटल कॉलेज निर्माण का मुख्यमंत्री ने निरीक्षण किया। 6 सितंबर को पटना आईजीआईएमएस में आई हॉस्पिटल का उद्घाटन किया। 7 सितंबर को गया में पाथवे का उद्घाटन किया। 7 सितंबर को ही गया में पितृपक्ष मेले की तैयारियों की समीक्षा की। लेकिन कांग्रेस को नीतीश कुमार की यात्रा लक्ष्यहीन नजर आती है।
तो नीतीश कुमार किस मुंह से जाएंगे? उनको जनता के बीच में जाने के लिए कोई मुंह नहीं है। इसलिए नीतीश कुमार सिर्फ और उनके लोग लालू यादव जी के परिवार पर प्रहार करते हैं, अपनी उपलब्धि नहीं गिनाते हैं। अपनी उपलब्धि गिनाना तो गए ना, रोजगार की बात क्यों नहीं करते? अब रोजगार की बात कर रहे हैं, रोजगार वही मुख्यमंत्री है, नो डाउट। तेजस्वी यादव जी भी रोजगार दिए तो वही मुख्यमंत्री थे, तो 20 साल से वो मुख्यमंत्री है, वो रोजगार दे दिए होते तो तेजस्वी यादव जी को पहल नहीं करना होता, कांग्रेस पार्टी को पहल नहीं करना होता।
इसलिए नीतीश कुमार लक्ष्यहीन यात्रा पर निकल रहे हैं।
नीतीश और तेजस्वी की यात्रा की तुलना हो रही है। इससे पहले तेजस्वी की जन विश्वास यात्रा में भारी भीड़ दिखी थी, लेकिन लोकसभा चुनाव में आरजेडी अकेले सिर्फ चार सीट ही जीत पाई, वो भी मगध और शाहबाद में। इसलिए तेजस्वी की यात्रा से एनडीए विचलित नहीं दिखता। पर एक सच ये भी है कि बिहार में लोकसभा और विधानसभा चुनाव अलग-अलग खेल हैं। दो अक्टूबर को पार्टी बना रहे प्रशांत किशोर दो साल से जनसुराज यात्रा में मुख्य रूप से आरजेडी, लालू और तेजस्वी को ही निशाना बना रहे हैं। बीजेपी सदस्यता अभियान चला रही है, नीतीश यात्रा पर हैं। नीतीश और तेजस्वी को अपनी अपनी यात्राओं पर पूरा भरोसा है, क्योंकि इसी यात्रा की बदौलत नीतीश अपनी सत्ता के 20 साल पूरे करने जा रहे हैं और तेजस्वी अपनी यात्रा की बदौलत ही लालू प्रसाद के बाद नेता के तौर पर स्थापित हो चुके हैं। अब चुनाव में दोनों की यात्राओं का जनता मूल्यांकन भी करेगी और अपने वोट का मुहर भी लगाएगी। आशुतोष चंद्रा, kashish news, पटना।